हलो दोस्तों, मेरे चानल आनिमल टॉक्स पर एक बार फिर से आपका स्वागत है मेरा नाम सत्या है और पिछले एपिसोड में मैंने आपको पन्ना की दादीमा वतसला जी से इंट्रिड्यूस करवाया था और आज उस ही का कंटिनुएशन है तो मेरी जो आज की स्टोरी है उससे मैंने तो पर्सनली बहुत कुछ सीखा है और मेरी कोशिश रहेगी कि इससे आप भी कुछ सीखें तो जैसा कि मैंने आपको वतसला जी के रिटायमेंट का रीजन बताया था वो बहुत ही शॉर्ट वर्जन था आपको उसका फुल वर्जन आज बताएंगे पन्ना टाइगर रिजर्व के वेटिनरी सर्जन डॉक्टर संजीव गुपता आईए उनसे सुनते हैं बसला हाथी के साथ दो इंसिडेंस हुए हैं एक 2003 में इंसिडेंस हुआ था जब राम बहादूर नामक हमारे हमक्ता मेल एलिफैट मस्त के दो राग इसके पेट में दो बार बार करके दो बार उसके अपने टस्क पेट में डाल दिये थे जिससे उसकी इंटेस्ट साइन नीचे लटक गई थी तब उसका टीट मेंट कीया था लगवक 200 इस तुड़ाने के बाmis उसका पेट इसला गया था पेट सेलने में येह हुआ कि कुछ 3-4 दिन य strands भाद वह घाव सेप्टिक हो गया सेप्टिक होने का करणा था कि उसमें मिक्टी वरली ती बहुत जैदा जिसके करणा सेप्टिक हो गया सारे स्टिस को तोरा गया जैसे यह स्टिस को तोड़ा गया तो कर रादी दो बक्त उस Premium से पस सी कर घए आ और ड्रेशिंग करने के बाद जैसे ऐनीमल खड़ा होता था तो यह संदो नीचे लटक जाती थी तो उसके हमने एक कोट होती है उसकी कोटन का एक हमने उसका नेट बना करके उसके बार-बार कस्ते थे कस्ते के बाद इस तरह से हमने उसका टीट्मेंट किया लगवग नो माह में हुए पूर्ण रूप से स्वस्थ हो पाई इसके बाद 2008 में फिर पुना मस्त में रामबाद और एलिफेंट ने उसके राइट साइड से टस्क को अंदर डाला थोरेक्स के पीछे से और लेफ्ट साइड में वो पहुचा तो लगवक देड़ मीटर का घाउ था उसको लग कि वो कितना पावफुल और हेवी होता है। यू कांट इवन इमाजिन, I mean we can't imagine the pain that Vatsala ji was going through and because she is so mentally strong as well as emotionally strong, she is standing in front of all of us। और Dr. Sanjeev Gupta के बारे में जितना भी कहा जाए, उतना कम है। He was determined to heal Vatsala ji और पन्ना के official staff महावच सब का collective effort लेके उन्होंने Vatsala ji को ठीक किया। अब उनसे ये भी जानते हैं कि Vatsala ji की दादीमा वाली जो बात मैंने कही थी, उनकी words में, उनके लफजों में हम जानते हैं। Vatsala हमारे हाँ क्या लगवक विश्व की सबसे बजर्ग हतनी है। लगवक इसकी आयू सो साल के आसपास है। और बसला का नेचर जिस तरह से दूसरे अलिफेंट में भी होता है। बसला दादी मा ग्रांड मदर की तरह टीट करती है। और नर्स की तरह टीट करती है। बच्चे होते हैं वीनिंग करनी होती हैं बच्चों की। जब भी हमारा पार्चूरेशन होता है अलिफेंट का। तो पार्चूरेशन के समय हम जो फीमेल होती है उसको बसला के पास छोड़ देते हैं। तो बसला जो है उसको क्या टेकिंग करके उसका पार्चूरेशन सफलता पूबग कराती है। अब आपको समझ में आया कि मैं क्यूं कह रही थी कि मैंने स्टोरी से बहुत कुछ सीखा है। अनिमल्स कुछ बोल नहीं सकते, लेकिन अपने अक्शन के थूरू हमें काफी कुछ बताते हैं। डॉक्टर संजीव गुपता और वजसला जी सिर्फ एक डॉक्टर और पेशन्ट का रिलेशन नहीं शेर करतें, बलकि दोनों की इंपोर्टेंस एक दूसरे की लाइफ में कहीं जादा हो चुकी आज की डेट में। डॉक्टर गुपता ने ये भी बताया कि जब वजसला जी का ओप्रेशन कर रहे थे, तो उनका पेट पूरा खुला हुआ था, पस फॉर्म हो गई थी, तो उन्हें अंदर जाना पड़ता था, तो वो मूँ पे कपड़ा बांध कर जाते थे, और जो फॉर्मेशन हुई थी पस की, तो वो क्योंकि वजसला जी की हाइट इतनी जादा, एलिफेंट की हाइट काफी होती है, तो इसलिए वो पूरी पस को अपने उपर लेते थे, और फिर वहां से वो ड्रेन आउट होता था, बट इरिस्पेक्टिव अफ एवरी थेंग, डॉक्टर गुपता वस वेर ली, तो हुआ ये था कि, जब ऑपरेशन हो गया था, उसके बाद वो ड्रेसिंग करने जाते थे वजसला की, तो ड्रेसिंग में भी काफी पेन होता था, तो वो क्या करते थे, उनके उपर ऐसे हाथ फेरते थे, पैट करते थे, और उनने गुड खिलाते थे, ताकि और वजसला जी ने अपनी सून, जो अपना ट्रंक है, उनके सर पे रखा, like, as if she's telling, कि God bless you, what you are doing for me, whatever you have done for me, you have saved my life twice, I was really moved by this incident of वजसला जी and Dr. Sanjeev Gupta, and after this, my respect for animals has gone to a different level, वजसला जी को old age problems भी हैं, जैसे उन्हें आख में नहीं दिखाई देता है, तो और उनके सारे दांथ भी गिर गए हैं, तो उसकी वज़ा से उन्हें बाकी elephants से हटके, जैसे कि VIP treatment दी जाती है, लेकिन इससे बाकी elephants को कोई problem नहीं होती, तो अब आप भी थोड़ा सा और patience रखिए, और इंतिजार कीजिए, मेरे next episode का, क्योंकि वजसला जी हैं ही इतनी special, कि मैं इस episode में भी उनकी story खतम नहीं कर पाई, तब तक के लिए, टाटा, बाइबाइ, I'll see you in the next episode. काईब दोड़ा साथ्टा एब हो जादास्टा जाड़ा सायओवाबाइ, टाब हो जाज एकिन नहीं हो जाग